आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ 112 इंडिया एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे use kare तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले तो प्ले स्टोर के अंदर जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे। उसके बाद इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले सकते हैं। उसके बाद इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह आपको देखने तो वो भी यहाँ पर आप जो कम्प्लीटली देख पाएंगे, टोटल इसकी डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर इस एप्लीकेशन को कैसे use करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले इसकी परमिशन को अलाउ करेंगे। जैसे इसकी परमिशन यहाँ पर हम अलाउ करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करके यहाँ पर एक कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी आएगा जिससे आपको वेरीफाई करके अपनी प्रोफाइल यहाँ पर आपको सेट कर दे कर देनी है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है साइन इन कर लेता हूँ। और गाइस साइन इन करने के बाद कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको लोकेशन परमिशन एक्सेप्ट कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह से एप्लीकेशन जो है ओपन हो जाएगी। अब ये जो एप्लीकेशन है एक इमरजेंसी के लिए हेल्पलाइन नंबर है, जिससे क्या होगा कि इसके अंदर बहुत सारे हेल्पलाइन नंबर आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर आपको पुलिस का हेल्प मिल जाएगा, फायर का हेल्प मिल जाएगा, मेडिकल हेल्प मिल जाएगा, एम्बुलेंस वगैरह चाहिए तो ट्रेन है, किसी भी प्रकार की जो आपको हेल्प चाहिए तो वो यहाँ से आपको मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल पुलिस के आपको हेल्प चाहिए तो यहाँ पर पुलिस वाला आइकॉन इसके ऊपर हम टैप करेंगे और यहाँ पर आपको जो है जैसे यस पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको जो है कॉल वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से डायरेक्टली आप कॉल करके हेल्प जो है ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप कॉल करके ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे फायर वाला भी ऑप्शन है, एम्बुलेंस वाला, जो भी इस तरह से आपको चाहिए डायरेक्ट आपका लोकेशन यहाँ पर सेट होगा और उसके बाद जो है रिक्वेस्ट उनके बाद चली जाएगी और तुरंत ही आपको जो है हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है हेल्प के लिए एप्लीकेशन बनाई गई है, जिसके अंदर सारे यहाँ पर जो आपको हेल्पलाइन नंबर वगैरह यहाँ पर शो हो जाएंगे, जिससे आप हेल्प वगैरह ले पाएंगे इमरजेंसी में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम थ्री लाइन पर क्लिक करके तो अपनी प्रोफाइल देखेंगे और यहाँ पर जो है सेटिंग्स इसकी देख पाएंगे। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को use कर सकते हैं।